हेलो फ्रेंड्स आप सब का स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पर आज मैं आपके सामने लेकिया हूं रसगुला राश्पी बहुती सोफ्ट गुलाएं और रसीले रसगुले देखिये कितने रस है यह मेरी सिंपल सी एजी सी रसपी है अगर खाना खाने के बाद आपके कुछ मेटा खाने का मन करें तो आप इसको अपने घर पर बना सकते हैं तो चलिए आए हम रसगुला बनाना शुरू करेंगे प्रसुला बनाने के लिए सबसे बेले मैंने एक लिटर दूद लिया है यह प्योड़ दूद है डबल टॉल्ट का तो सबसे पहले हमने दूद को गर्म करना है इसको अच्छी तरह से और में इसको गैस पर गर्म होने के लिए रख दिया है अब आपने इस दुफ्तो पर से मिलाई बिल्बिल नुतार नहीं है मैंने इसको एक और सब्सक्राइब कर दिया था इसको अब दुबारा से कर रहे हैं देखिए इसको इन दुख रहे हैं दिखिए हमाज दूद है वाल आना शुरू हो गया अब हम क्यास को बंद करतेंगे पैसे इसे दे लिएप दूद आँगे ये भाइट विंगर यह वाल ये सब्सक्राइब अब इसको सीका भी बॉल सकते हैं आप इस दी ब्लू कर सकते हैं लिख धुल नहीं हम इसको मिल्नर क्लेह उसको मैं इसको भुट ऑ शुटता करकर ड्रमने व यह साथ की साथ हमने हिरा कल बनाटते रहना है कि कि अगो डिखिए हमाइज दूदर था उधार उधार आद फाट शुकत कि इसका सपनेज की अब एक वैकन अब इसके हमाइजे नहीं जाए तर्टे सरफजों चुकति दार देंगे एक लाज थंदा पानी आप इसको विलाते रहें बीच बीच में इसको हम 10 मिट के लिए रख देंगे ताकि यह जो हमारा पनीर थंदा हो जाए देखिए हमारा पनीर थंदा हो गया है जुन गुना सा हो गया है हम इसको बिल्कुल थंदा भी निकरना है पर ज्यादा गर्म भी निरखना है अब इसके हम पानी इसको अलग निकर देंगे मैंने यहाँ पर एक कोटन दी चुन्नी ले रही हूं और यह जो पनीर हमने लिया था वो इसको पर डाल देंगे तकि हमारा पनीर है और पानी है वो अलग हो जाए कि इस तरह से हमने इस पनीर को पाने से अलग कर लेना है कि इसके अंतर से अभी पानी निकल रहा है तो देखिए जो एक्स्टा का पाइन था वो मैंने अलग बरतन में रख दिया और जो पनीर है इसके ओपर हम तो ठंडा पानी डाल देंगे तकि इसके इंतर जो सिर्का डाला था थामने उसकी खटास भूल को भी ना रहे हुर हमन इसतर इसको मसर लेना है ताकि फिस्के जो घर्माहट है वह निख़यक जाए AJ पानी डाना से खंटा हो गया हम इसके पर फेसम चोड़ लेंगे हमने इसके अंतर सिसका पासारा पानी इंकार लेना इसको बिल्कुल ड्राइ कर लेना है देखिए माजब पनीर है वह निकल चुक है हमने इसको अच्छी तरह से मैश करना है अच्छी से मशलने हमने इस तब कोई गाठा सके बिच रहें दिखिए हमारा जो पनीर था यह को मैंने अच्छी से मशली है और मसलने के बात रखता है हमारा जो पनीर हम इस तरह से हाठ्टिक तरह बन जाएगा पनीर को में सलने के बाद इसके तम डालेंगे एक चमुछ अरा रोड, कॉर्ण फ्लोर, आपके बास कॉर्ण फ्लोर कॉर्ण रोड आ सकते हैं, अरा रोड हैं तो होडा सकते हैं, डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर लें, विकी इस तरह से कि देखिए इदर में इस चोटे पीस कर लिए हैं, जोटे पीस किये थे, हम इसके प्थोड़ी बना लेंगे इस तरह से, ध्याहां रखते कि इसमें कोई त्रेड बिल्कुल भी न हो, यह बिल्कुल सॉफ्ट और रूंडारू गोल बने, आप साइज उसी साब से रखें कि कर देखिए, इसना से मैंने इसकी लोई बना लिया है, मेरी एक लेटर दूद के इंदर, 1,2,3,4,5,0,7,8,9,10,11,3,4,6,7,8,8 लोई बनी है, सबसे बेले हम गयास के पर एक पता लाख हैंगे, मैंने एक लेटर दूद लिया था, तो मैं उसके अंदर 400 ग्रम चेले देख कर दिया, अरश के बड़े में एक कटोरी पानी का, अ तो अविधे मैं एक पानी के लेटर दिया है, अचाशनी को बालने के लिए रख दिया है, और इस चाशनी है, वह भी अच्छी में से घुल्चु के इसके इंदर देखिए, वह तरभी हैंगे, पर यह अभी अच्छे चिपिस भी नई हुई है अब चास्नी त्यार नहीं है अब इसको हम और उबालेंगे जब हमारे चास भी पलेगी रखो के आप इसको बालने के लिए तो इसके तर दाल देंगे दो इलाची अब इसको एक एक डालें गयाश को अब इसको अब इसको एक एक डालें गयास को स्लोगर दें और गयास को स्लोगर दालने के बाद हम इसको पास से चार मीट के ड़के पकाएंगे गयास स्लोगर करके दो मिन टोचके हैं एक बार हम देख लगते हैं इसको अब पूलने शुरू हो गए हैं पर अब अच्छना से पके नहीं है आप इनको हलकी हाथ से एक बार हिला लें ताकि हम जोगर स्लोगर अच्छी नहीं से पूल जाएं अम इसको दुबा से ठीक के रख देंगे अभी तीन मिन्ट और के लिए देखिए तीन मिन तो चुके हैं अब में एक बार चेक कर लेते हैं इनको और जो हमारे रस गुल्ले अब बंगर बिल्कुल त्यार है हम ग्यास को बंद कर देंगे पर इनको ठंडा होने के लिए रखनते हैं अभी थे तो पर बिल्कुल तयार है और मैं इनको बंगे हैं अश्य शुच्छ फंडा अच्छि लगते हैं अब यह बदकर बिल्कुल त्यार है हुआ है झाल झाल